हेलो बच्चों, क्या हाल, सब बढ़िया? कल ही से सब बच्चा सब पूरा वेट कर रहा है, लाइए ना सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाइए, लॉन्ग वाला क्वेश्चन है डाल दीजिए कम से कम। तो अब जो लॉन्ग वाला क्वेश्चन हम डाल देंगे ना, पूरा वहीं आएगा ही, एकदम सब भूल जाइए, पूरा किताब कॉपी छोड़िए, ई वाला जो हम लॉन्ग क्वेश्चन जितना दे रहे हैं वो एकदम पढ़ जाइए बुआ, पढ़ जाइए, एकदम पढ़ जाइए, छोड़िएगा नहीं ना तो पछताइएगा। तो गलती कभी कीजिएगा मत ये सब छोड़ छाड़ के। टोटल लॉन्ग क्वेश्चन दे रहे हैं, एकदम पूरा रट जाइए, A to Z, A to Z. तो फिजिक्स का आज लॉन्ग ही लॉन्ग क्वेश्चन मिलेगा। कितना दिन है आज? पंद्रह है, तो सोलह दिन बचा हुआ है, तो ला दीजिए, टना टन मारिए नंबर, पांच तिहाई पंद्रह। तो आइए समझते हैं इससे पहले एग्जाम का पैटर्न। ई वाला जो एग्जाम का पैटर्न है ना, एकदम लॉलीपॉप है, लॉलीपॉप एकदम। जो बच्चा एकदम जिंदगी भर सोया हुआ है ना, वो तीन दिन पहले उठ के पढ़ाई कर देगा ना, बिहार बोर्ड में टॉप। ऐसा ऐसा एग्जाम हो रहा है। आज तक तो ऐसा एग्जाम ही नहीं हुआ है, आज तक ऐसा एग्जाम ही नहीं हुआ है। इतने में सब बच्चा कहां पर आए कि आ रहा एग्जाम, आ रहा एग्जाम। अरे एग्जाम में कुछ जान है। बस फिजिक्स को एकदम जबरदस्त तरीके से मस्ती करते हुए, घूमते हुए, खाते पीते हुए नोट्स देख लीजिए, ये तो करना ही है। अब बाकी ये लीजिए आपका पंद्रह नंबर फिक्स डन, पंद्रह नंबर लीजिए आपका दे दिए। अब आइए देखिए, एक तो सब बच्चा जानता है प्रैक्टिकल जो होगा वो थर्टी मार्क्स का होगा, थर्टी मार्क्स। अब इसमें करना क्या है, कुछ एक्सपेरिमेंट लिखिए कॉपी में, जमा कर दीजिए स्कूल में, जमा कर देंगे तीस मार्क्स में। तो कम से कम अगर कितना भी प्रैक्टिकल वाला जो इन्विजिलेटर होगा, जो टीचर होगा, जो एक्सटर्नल आया होगा, वो ऐसे ही आपको 28 मार्क्स दे रहा है। थोड़ा नया नया कपड़ा पहनिए, चेहरा पे स्माइल रखिए, कॉन्फिडेंशियल रहिए, तब तो मिलेगा 28 मार्क्स। अब पूरा उदास मूड में जा रहे हैं, गुस्सा वाला एकदम चेहरा, लीजिए सर प्रैक्टिकल कॉपी, दूध तबड़ा मरबो करेगा, नंबरों काटेगा, एकदम पूरा कॉन्फिडेंशियल। राइटिंग बढ़िया होना चाहिए, राइटिंग बढ़िया, एकदम 28 मार्क्स। दू दू गो पेन का इस्तेमाल कर लीजिएगा बुआ, एगो ललका, एगो ब्लू का, एक रेड वाला, एक ब्लू वाला, इतना तो करिएगा। लीजिए, ये तो आपका जो बच्चा सोया हुआ भी है अब तक, उसका 20 मार्क्स आ गया। अब आइए बच्चा अब हमारा 70 मार्क्स, 70 मार्क्स क्या होगा, कैसे 70 मार्क्स कैसे आएगा सर, कैसे नहीं आएगा, आएगा। अब की बार 90 पार सीरीज चल रहा है, आएगा 70 मार्क्स आएगा। अब की बार 90 पार, 89 भी ला दिए, चुल्लू भर पानी में कूद जाइए। फिजिक्स में 89 लाने का मतलब चुल्लू भर पानी में कूद जाना। चलिए ये 70 मार्क्स टूट गया। ऑब्जेक्टिव में 35 मार्क्स सर, 35 मार्क्स ऑब्जेक्टिव। और शॉर्ट क्वेश्चन जो होगा बुआ, क्या भारी है, 10 आपको लिखना है, 10 इंटू दो ट्वेंटी मार्क्स, कितना हुआ 35 20 55। ये तो ऑब्जेक्टिव, ये 2 मार्क्स, 10 क्वेश्चन, 10 इंटू दो बीस। अब बचवा सब पूरा टेंशन में है कि लॉन्ग वाला का क्या करे सर। अरे लॉन्ग वाला का दो दिन में रट जाइए, यहां पे आपका लॉन्ग का five into three that is fifteen marks, ये आ रहा है फिफ्टीन मार्क्स, ठीक। जोड़िए पचास बीस सत्तर। तो अब आइए थोड़ा बात कर लिया जाए। ऑब्जेक्टिव थर्टी फाइव मार्क्स का है ना बाबू, सत्तर गो तो क्वेश्चन दिया रहेगा ऑब्जेक्टिव। अरे कोई पागलो होगा, कोई आंखों बंद करके ऐसे टिक मारेगा ना, कम से कम पंद्रह को तो सही मार देगा। अरे जो बच्चा को कुछ आता नहीं है, जिंदगी भर सोया हुआ है, वो ऐसे करके मार दे, ओक्का बोक्का तीन तड़ोका, ये वाला एगो सब मारता है, ठीक है ना, ऐसी करके मारता है, ओक्का बोक्का तीन तड़ोका, जेकरा पे पड़ा लीजिए वही सही मार दिया। ऐसे भी करके मारिएगा तो पंद्रह तो सही कर ही दिए, लेकिन ओक्का बोक्का तीन तड़ोका में नहीं, इसमें पैंतीस में पैंतीस चाहिए। पंद्रह नंबर उस स्टूडेंट के लिए जो ओक्का बोक्का तीन तड़ोका करता है। थोड़ा सा भी अगर वो क्लास में आ गया होगा घूमते फिरते, तो वो पांच क्वेश्चन, अरे भगवान, बीस, बीस क्वेश्चन में से पांच क्वेश्चन, इतना कम, इतना कम, पांच क्वेश्चन, पांच, बताइए ना कौन सा भारी काम बोल दिए। बीस में से पांच क्वेश्चन क्या, अगर वो सही करता है तो उसको मिलता है टेन मार्क्स, टेन मार्क्स, पंद्रह दस पच्चीस। आज हम दे देंगे लॉन्ग, तो अगर वो दो क्वेश्चन भी आज ये पूरा में से दो क्वेश्चन लिखा, क्योंकि लड़ा दिए लॉन्ग वाला, तो ये हो गया five into ten, ten ten twenty, twenty fifteen, thirty five and thirty five बीस, fifty five and fifty five eight sixty three. लीजिए फर्स्ट डिवीजन कर गए सिक्सटी थ्री परसेंट, सोए सोए सिक्सटी थ्री परसेंट आ रहा। लेकिन बाबू जो पढ़े वाला है वो छोड़े वाला है, पूरा आया है बचपन से पढ़ाई करते हुए, हाथ में जब तक नौकरी नहीं तब तक पढ़ाई को छोड़ना नहीं है। तो वो सब बच्चा वो छोड़ेगा, सत्तर गो में से पंद्रह गो करेगा। अरे डूबिए ना जी चुल्लू भर पानी में, सत्तर गो ऑब्जेक्टिव में से पंद्रह गो करिएगा नहीं।
सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव देखना है, एकदम एक नजर में देखिए कौन कौन हमसे बन जाता है, कौन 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 हमसे बनेगा, पहले उसको टच कर देंगे। एकदम वो ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपको ऐसा एकदम कॉन्फिडेंशियल हो कि अरे ये तो सही है, सही है, ये तो सही है, ऐसा लगेगा कि ये तो सही है, इसको कोई गलत कर ही नहीं सकता है। तो पहले उन क्वेश्चन को टच कीजिए और देख लीजिए क्या हम वैसा क्वेश्चन 35 कर चुके हैं क्या। तो 70 में से पहले उन 35 को कर लीजिए जो आप फुल्ली कॉन्फिडेंशियल हैं कि नहीं, इसको ब्रह्मा विष्णु कोई बदल ही नहीं सकता, जो बना दिए सो है, एकदम सही है। तो पहले उन 35 क्वेश्चन को कीजिए, 70 में से टिक मार लीजिए कौन सा ऐसा 35 क्वेश्चन है, ठीक। तो ऑब्जेक्टिव 70 में से 35 करना तो एकदम बच्चा बच्चा कर देगा। इसमें से अब 35 कर दिया तो उन बच्चों के लिए बात कर रहे हैं जो बढ़िया से पढ़ रहा है, तो वो 34 मार्क्स उसका कहीं नहीं गया हुआ है, या चलिए 30 मार्क्स कहीं नहीं गया है जो बच्चा पढ़ रहा है। प्लस अगर इसमें से 20 में से वो 8 क्वेश्चन कर दिया, 8, तो ये रहा 16 मार्क्स। और यहां से अगर वो 2 क्वेश्चन करता है तो रहा 10 मार्क्स। 30, 10 40, 10 50, 6 56, 56, 56 एंड 20, 76 एंड 8, 84, है ना? कितना? 46, 56, 76 और 84, ये आ रहा आपका नंबर। क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत हो रहा है? इतना सिंपल है, इतना सिंपल है, है ना? ये तो बहुत सिंपल हो गया। चलिए, तो यहां पे आपका आराम से जो पढ़ने वाला बच्चा है 90 स्कोर कर लेगा, डरने का कोई बात नहीं है। तो आज पेपर में अगला साल फोटो चाहिए, चाहिए हमको, कुछ भी कीजिए, हमको पेपर में फोटो चाहिए कि ये लड़का बिहार बोर्ड में टॉप किया है। मीडिया को घर पे पहुंचा ही दीजिए इस साल। इस साल मीडिया आना चाहिए आपके घर पे, मीडिया आना चाहिए इस साल आपके घर पे मीडिया आना चाहिए, क्योंकि आप टॉप किए हैं बिहार बोर्ड में। तो आइए उन लॉन्ग क्वेश्चन को करते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन को देखते हैं। तो मेरे पास कुछ है लॉन्ग क्वेश्चन, हिंदी मीडियम भी और इंग्लिश मीडियम भी, दोनों क्वेश्चन डील करते हैं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो आइए, तो मेरे पास कुछ क्वेश्चन है, वो तीन चार बार हम रिपीट करेंगे और देखते रहिएगा बच्चों। तो आइए इसी के साथ पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपका है विद्युत द्विध्रुव क्या है? अरे सर, ये सब क्वेश्चन पूछने के लिए है। दो बराबर तथा विपरीत आवेश, यही तो है सर, यही तो है। और विद्युत द्विध्रुव क्या है, और इसका दूसरा पार्ट होगा विद्युतीय द्विध्रुव के कारण या तो अक्षीय या तो निरक्षीय बिंदु पर विद्युत विभव ज्ञात करें, विद्युत विभव ज्ञात करें। सुनिए, विद्युत द्विध्रुव क्या है और विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय या निरक्षीय पर विद्युत विभव ज्ञात करें। ठीक, इसी का इसमें ऐसे भी पूछ सकता है, विद्युत द्विध्रुव क्या है और विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय या निरक्षीय, दोनों पे हम बोल रहे हैं, आप दोनों को पढ़िएगा, अक्षीय या निरक्षीय पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करें, अक्षीय या निरक्षीय पर। तो क्या बोले, विद्युत द्विध्रुव क्या है और विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय निरक्षीय पर विद्युत विभव ज्ञात करें, या फिर ऐसे पूछेगा विद्युत द्विध्रुव क्या है, विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय या निरक्षीय पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करें। या तो विद्युत क्षेत्र पूछ लेगा या तो विद्युत विभव पूछ लेगा। इंग्लिश में what is electric dipole, what is electric dipole, और इसका दूसरा part find an expression for electric potential at equatorial और एक्सियल पॉइंट। मतलब what is electric dipole and you have to find electric potential, electric potential at equatorial और एक्सियल पोजीशन, ठीक है, you have to find the electric potential. और इसी में पूछ सकता है what is electric dipole, two equal and opposite are separated by, याद है ना, स्मॉल डिस्टेंस, तो ये सब लिख देना है। अब इंग्लिश मीडियम के लिए क्या बोले, what is electric dipole, find an expression of electric field at equatorial position and axial position by electric dipole. तो this was the first question, ठीक है, तो पहला क्वेश्चन दे दिए, लिख लिए होंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, किरचॉफ के नियम को लिखें तथा समझाएँ। किरचॉफ के नियम को लिखें तथा समझाएँ। किरचॉफ का नियम, दो नियम, संधि का नियम, लूप का नियम, बढ़िया से लिखिए, लाल ब्लू पेन से लिखिए, समझा दीजिए दो नियम को। और इसका दूसरा पार्ट होगा, इन नियम का उपयोग कर व्हीटस्टोन ब्रिज के संतुलन की अवस्था प्राप्त करें। मतलब इन नियम का प्रयोग कर, किरचॉफ के नियम का प्रयोग कर व्हीटस्टोन ब्रिज के लिए जो संतुलन का व्यंजक प्राप्त करें, संतुलन के लिए अवस्था प्राप्त करें, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन इंग्लिश में, state and explain Kirchhoff law and इसका दूसरा part obtain the balance condition of Wheatstone bridge, obtain the balanced condition of Wheatstone bridge, दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा, तीसरा क्वेश्चन आता है, ट्रांसफार्मर के सिद्धांत, बनावट एंड उसके बाद कार्य विधि का वर्णन करें। ट्रांसफार्मर के सिद्धांत, किस सिद्धांत पे काम करता है ट्रांसफार्मर, उसका बनावट क्या है, फोटो तो बना दीजिए और कार्य विधि का वर्णन करें, ठीक है। ट्रांसफार्मर का बनावट, सिद्धांत और कार्यविधि। अगला देखिएगा, इसका इंग्लिश में describe the principle, construction and working of a transformer. Describe the principle, working and construction of transformer, तीसरा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन क्या है, वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या है, वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या है, और दो पतले प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण रहित विचलन प्राप्त करने के लिए आवश्यक शर्तें को निकालें। ठीक है, वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या है, दो पतले प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण रहित विचलन प्राप्त करने के लिए आवश्यक शर्तें को निकालें। ठीक है, इस पे थोड़ा सा कम जोर डालिएगा, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला, फिर भी एक बार वर्ण विक्षेपण देख लेंगे। इंग्लिश में what is dispersive power और find the necessary condition for obtaining deviation without dispersion by two thin prism. एक बार और बोलते हैं, what is dispersive power, find the necessary condition for obtaining deviation without dispersion by two thin prism. इस पे कम जोर डालिएगा। ठीक है, तो अभी हम तीन क्वेश्चन दिए हैं, चौथा वाला पे कम जोर डालना है, बट देख लेना है। ठीक है, चलिए अब अगला सेक्शन में चलते हैं। अगला सेक्शन में यह है कि चलिए अगला सेक्शन में यह है, चलिए चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, किसी संधारित्र की धारिता को परिभाषित कीजिए। संधारित्र क्या है उसको परिभाषित करेंगे। किसी समांतर प्लेट संधारित्र में संचित ऊर्जा के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। क्या? किसी संधारित्र की धारिता को पर, पर, परिभाषित कीजिए। किसी समांतर प्लेट संधारित्र में संचित ऊर्जा के लिए व्यंजक प्राप्त करें। व्यंजक प्राप्त करना है, है ना, हाफ सी we square, याद है ना। तो ये क्वेश्चन देख लेंगे। इंग्लिश में, इंग्लिश में हो जाएगा क्या, what is capacitor, what is capacitor या डिफाइन कैपेसिटर। ठीक है, derive expression for store energy between plates of parallel capacitor, parallel capacitor. पहला what is capacitor, संधारित्र क्या है, ठीक है, and derive expression for store energy between plates of parallel plate capacitor. ठीक है, चलिए अगला चार क्वेश्चन, पांचवा, पांचवा क्वेश्चन है, हाइगेंस का सिद्धांत क्या है? हाइगेंस का सिद्धांत क्या है? जो तीन पॉइंट मुख्य तीन बात लिखवाए थे, है ना, तीन पॉइंट लिखवाए थे। टॉर्च, टॉर्च याद है? दानापुर से पानापुर प्रकाश कैसे पहुंचता है, हाइगेंस बताया था। वो तीन पॉइंट लिखिएगा, हाइगेंस का सिद्धांत क्या है और हाइगेंस के सिद्धांत के सहायता से परावर्तन का नियम या अपवर्तन का नियम प्रूव कीजिए, सत्यापित करें। ठीक है, प्रूव करेंगे। क्या बोले हम? हाइगेंस का, का सिद्धांत क्या है? हाइगेंस का सिद्धांत क्या है? तीन पॉइंट। और हाइगेंस के सिद्धांत के सहायता से परावर्तन या अपवर्तन के नियम को सत्यापित करें। ठीक है, इंग्लिश में, इंग्लिश में हो जाएगा एक्सप्लेन हाइजन प्रिंसिपल, उसके बाद इसका दूसरा part, and on the basis of this principle establish the law of refraction और रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन। सो what is, फिर से रिपीट कर रहे हैं, what is, video pause कर करके कॉपी में उतार लीजिए, उसके बाद आज पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। What is Huygens principle and on the basis of Huygens principle establish the, establish the या प्रूफ लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन बाय हाइगेंस प्रिंसिपल। ठीक है, अगला है, अगला जो क्वेश्चन आ रहा है, इंतजार कीजिए। अगला क्वेश्चन जो है वो है ऊर्जा पट्टी क्या है, एनर्जी बैंड क्या है, याद आया होगा एनर्जी बैंड क्या है। ठीक है, उसके बाद ऊर्जा पट्टी क्या है, उसके बाद चालक, अर्धचालक तथा कुचालक पदार्थ के अंतर को ऊर्जा पट्टियों की, ऊर्जा पट्टियों के आधार पर स्पष्ट करें। मतलब ऊर्जा पट्टी क्या है ये याद कर लीजिए, ऊर्जा पट्टी क्या है, ऊर्जा पट्टी के आधार पर ठोस का कितना प्रकार है, चालक, अर्धचालक और कुचालक। क्या बोले?
ऊर्जा पट्टी क्या है और ऊर्जा पट्टी के आधार पर ठोस कितने भाग में बांटा गया है, कितने भाग में बांटा गया, चालक, अर्धचालक, कुचालक। ठीक है, इंग्लिश में what is energy band and on the basis of energy band solid का क्लासिफिकेशन। ठीक है, क्या हम बोले इंग्लिश में, what is energy band and solid का classification on the basis of energy band. Solid can be classified into three types, ठीक है ना, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर। ठीक है, ये क्वेश्चन ऊर्जा पट्टी छोड़िएगा नहीं। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बच्चा फोन कर रहा है, मत कीजिए अभी बाबू। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिएगा ये हो गया, ठीक है, तो इसमें इतना ही। ठीक है, अगला देखेंगे, अगला है कूलॉम्ब्स के नियम की व्याख्या कीजिए, कूलॉम्ब्स के नियम की व्याख्या करें। ठीक है, दो आवेशों के बीच लगता हुआ बल का व्यंजक प्राप्त करें। सिंपल, दो आवेशों के बीच लगता हुआ बल को ही कूलॉम्ब का नियम कहते हैं। तो कूलॉम्ब का नियम का, का व्याख्या कीजिए, या ऐसे भी पूछ सकता है, दो आवेशों के बीच लगते हुए विद्युत बल के लिए व्यंजक प्राप्त करें, F बराबर K Q one Q two by R square. ठीक है ना, इंग्लिश में explain Coulomb's law, explain Coulomb's law, वही है कि विद्युत बल दो जो होता है दोनों चार्ज के मल्टीप्लिकेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, याद है ना ये सब, वही वाला। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है, वेट कीजिएगा, हाँ, व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है? ठीक है, व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है, इसकी उपयोगिता विस्तार में समझाएँ। ठीक है, व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है, दो बार ये आ चुका है तो देख लीजिएगा व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है, अभी हम इस कल के क्लास में इसको गहराई में बताएँगे भी। What is Wheatstone bridge, ठीक है, व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है, ठीक है, what is Wheatstone bridge, आपको व्यंजक प्राप्त करना है किससे, किरचॉफ के नियम का उपयोग करके व्हीटस्टोन ब्रिज के लिए आपको फॉर्मूला प्राप्त करना है, ठीक है, ये हम करेंगे अभी। अगला क्वेश्चन, जेनर डायोड क्या है, जेनर डायोड क्या है, फोटो डायोड क्या है और प्रकाश उत्सर्जक डायोड क्या है। जेनर डायोड क्या है, प्रकाश उत्सर्जक डायोड क्या है और फोटो डायोड क्या है। What is Zener diode, photo diode and light emitting diode, ये क्वेश्चन, ठीक है। अगला, ये नहीं, ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, हाँ अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, पहले हिंदी में बोल देते हैं, यौगिक परावैद्युत वाले एक समांतर प्लेट संधारित्र। क्या? यौगिक परावैद्युत वाले एक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करें, ठीक है। क्या बोले? यौगिक परावैद्युत वाले एक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करें। तो एक समांतर प्लेट संधारित्र है, उसके बीच में तो हम पहला हवा रख सकते हैं, तब जो धारिता आया था epsilon naught A by D आया था, याद होगा, ठीक है। तो यौगिक कोई परावैद्युत उसमें भर दिया गया है, तो जब परावैद्युत भर दिया गया है तो उसके लिए धारिता निकालना है, धारिता निकालना है, ठीक है। तो ये फाइव मार्क्स में आ रहा है, ठीक है। क्या फिर से सुन लीजिए, यौगिक परावैद्युत वाले एक समांतर प्लेट संधारित्र, जब प्लेटों के बीच कोई परावैद्युत होगा तो धारिता का व्यंजक प्राप्त करें। क्या बोले? जब दो प्लेटों के बीच अगर क्या होगा, परावैद्युत होगा, तो धारिता का व्यंजक प्राप्त करें, व्यंजक प्राप्त करें। क्या हो जाता था? K epsilon naught A by D, K epsilon naught A by D copy में होगा, ठीक है। इसको हम एक बार ऑनलाइन भी लेके आएंगे। इंग्लिश में ये इस क्वेश्चन को बोल देते हैं, इंग्लिश में भी बोल देते हैं। तो इंग्लिश में क्या है? Find an expression for capacitance of parallel plate capacitor फिर से सुनिएगा, find an expression for capacitance of a parallel capacitor when dielectric is inserted between the plate, when dielectric is inserted between the plates, when dielectric is inserted between the plate, प्लेटों के बीच में अगर डाइइलेक्ट्रिक रख दिया गया है then you have to find the capacitance. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आयाम मॉड्यूलन एवं आवृत्ति मॉड्यूलन की व्याख्या करें। तो इसको पढ़ लीजिएगा। मॉड्यूलन क्या है, मॉड्यूलन कितने प्रकार का होता है, तो आपको बताए थे आयाम मॉड्यूलन, आवृत्ति मॉड्यूलन, कला मॉड्यूलन। तो इनका व्याख्या करेंगे और इसी में प्रेषित्र एंटीना की ऊंचाई के लिए व्यंजक प्राप्त करें। प्रेषित्र एंटीना के ऊंचाई के लिए व्यंजक प्राप्त करें। डी बराबर root under two R H आया था। क्या बोले, फिर से सुन लीजिए। मॉड्यूलन क्या है, मॉड्यूलन कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार, तीनों को, को की व्याख्या करें, डिटेल में लिखें, ठीक है, एक्सप्लेन करें। और साथ ही में प्रेषित्र के एंटीना के ऊंचाई के लिए व्यंजक प्राप्त करें। तो ये अगला क्वेश्चन था। चलिए इंग्लिश में बोल देते हैं इसको, इंग्लिश में हो जाएगा आपका what is modulation, explain its type. ठीक है, what is modulation, what is modulation, explain its type. ठीक है, कौन कौन सा, frequency modulation, amplitude modulation and phase modulation. ठीक है, अगला इसी में क्वेश्चन होगा, फिर से एक बार रिपीट करता हूं, what is modulation, explain its type, तीन टाइप का होता है। और इसी में दूसरा पार्ट क्या, obtain an expression for height of antenna, height of antenna, expression आपको पता करना है हाइट ऑफ एंटीना के लिए। ठीक है, अगला, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है दिष्टकारी क्या है, दिष्टकारी क्या है, दिष्टकारी क्या है, और दिष्टकारी का दो प्रकार जो है अर्ध तरंग और पूर्ण तरंग दिष्टकारी को लिखें, समझाएँ। ठीक है, दिष्टकारी क्या है, दिष्टकारी क्या है, और दिष्टकारी के जो दो प्रकार है अर्ध तरंग पूर्ण तरंग को समझाएँ। ठीक है, मतलब दिष्टकारी क्या है, दिष्टकारी क्या है, और दिष्टकारी के दो प्रकार को समझाएं, ठीक है, दो प्रकार में से कोई एक ही प्रकार आएगा, लेकिन दोनों प्रकार पढ़ लीजिएगा। इंग्लिश में what is rectifier, what is rectifier and explain its type. Type में आता था half wave rectifier and full wave rectifier, half wave rectifier and full wave rectifier. क्या बोले? What is rectifier and explain its type. Type मतलब या तो हाफ वेव रेक्टिफायर पूछेगा या तो फुल वेव रेक्टिफायर पूछेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चलिए इसमें इतना ही, ठीक है। अगला, अगला क्वेश्चन है, इसमें हिंदी में पहले बोल देते हैं, हिंदी में पहले बोल देते हैं लेंस मेकर सूत्र, लेंस मेकर सूत्र, ठीक है, ये याद रखिएगा, लेंस मेकर सूत्र, ठीक है, ये प्रूफ करने के लिए आ रहा है लेंस मेकर सूत्र, ठीक है, लेंस मेकर सूत्र दिमाग पे रट लीजिए, आना ही आना है। लेंस मेकर सूत्र, इसको कंफर्म पढ़ लेंगे, जो कि आता था one by F mu minus one bracket में one by R one minus one by R two, ठीक है। लेंस मेकर सूत्र ऐसे भी दे सकता है, एक बट्टा एफ बराबर mu minus one mu minus one और ब्रैकेट में one by R one minus one by R two को सत्यापित करें, प्रूव करें। इंग्लिश में क्या कि लेंस मेकर सूत्र स्टैब्लिश, इंग्लिश में सुनिएगा, establish the formula for lens, या बोलेगा क्या, लेंस मेकर फॉर्मूला स्टैब्लिश करें, ठीक है, स्टैब्लिश लेंस मेकर फॉर्मूला, ठीक है, establish lens maker formula, establish lens maker formula, जो कि होता था वन बाई एफ बराबर म्यू माइनस वन ब्रैकेट में one by R one minus one by R two, ठीक है। अगला बायो सावर्ट नियम लिखें, बायो सावर्ट का नियम लिखें, बायो सावर्ट का नियम लिखें, ठीक है ना, बायो सावर्ट का नियम लिखें, ठीक है, याद है ना, डीबी बराबर mu naught by four pi I dl sine theta by R square, ठीक है ना, कैसे आया है। और इसमें जो थ्योरम था थ्योरम देख लेंगे। बायो सावार्ट का नियम लिखें और इसमें जो थ्योरम था अक्षीय बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र निकालने के लिए, कोई अगर वृत्तीय कुंडली है तो वृत्तीय कुंडली के कारण अक्षीय बिंदु पर या वृत्तीय कुंडली के कारण केंद्र पर, यह देख लीजिएगा। क्या बायो सावार्ट का नियम लिखें और उसमें का एक थ्योरम कंपलसरी है, तो आपको तीनों जितना भी थ्योरम करवाए हैं वो देख लेंगे, ठीक है। चलिए इंग्लिश में, इंग्लिश में हो जाएगा explain Biot Savart's law, explain Biot Savart's law, ठीक है, and find the magnetic field at axial point, find the magnetic field at axial point due to current carrying circular coil. तो हम क्या बोले, explain Biot Savart's law, explain Biot Savart's law and इसका थ्योरम देख लेंगे। थ्योरम में आप ये देखिएगा क्या, find the magnetic field at axial point due to circular current carrying coil, या सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, mu naught I by two R वाला, ठीक है, magnetic field at centre of, centre of circular current carrying coil, Biot Savart's law देख लेंगे, ठीक है। अगला जो हो जाएगा, अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा वो लिखेंगे बोर का जो सिद्धांत है उसको लिखे। बोर का सिद्धांत से हमको क्या मिला, बोर के सिद्धांत से हमको क्या मिला है, ठीक है, बोर के सिद्धांत से हमको क्या मिला है वो लिख लेंगे। पांच पॉइंट लिखवाए थे और इसमें आपको hydrogen spectral line, Lyman series, ठीक है, पाश्चन, ब्रैकेट, बामर, पीफंड, ये सब देख लेंगे, ठीक है, फाइव मार्क्स में, ठीक है। चलिए इंग्लिश में बोल देते हैं क्या, give postulate of Bohr theory, give postulate of Bohr theory और explain hydrogen spectrum on the basis of Bohr's theory, explain hydrogen spectrum on the basis of Bohr theory, ठीक है। चलिए अगला है आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण लिखें। पहला प्रकाश वैद्युत समीकरण लिखना भी है और आपसे पूछेगा प्रकाश वैद्युत उत्सर्जक क्या है, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन क्या है या प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या है, और समीकरण लिखेंगे जो आइंस्टीन द्वारा दिया गया था। वो याद है ना, धातु पे प्रकाश पड़ा, इलेक्ट्रॉन छत पे निकल के देखता है और ज्यादा प्रकाश पड़ा तो सब भागने लगता है। समीकरण लिख देंगे, ठीक है ना बाबू। चलिए इंग्लिश में बोल दे, write down Einstein photo electric equation and explain the photo electric effect on its basis. मतलब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है बोलिए, what is photo electric effect, and आपको राइट डाउन करना है, लिखना है, write down the Einstein photo electric effect equation, ठीक है ना, ये इक्वेशन लिख देना है, ठीक है। चलिए एक आपका क्वेश्चन बनता है वहां से अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय पदार्थ। क्या? अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय पदार्थ क्या है, ठीक है। एक एक दो दो एग्जाम्पल देख लेंगे। अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय पदार्थ क्या है, एक एक एग्जाम्पल देख लेंगे, ठीक है, एक एक एग्जाम्पल देख लेंगे, क्लियर है, एक एक एग्जाम्पल देख लेंगे। चलिए इंग्लिश में इसको बोल देंगे क्या, define paramagnetic, diamagnetic and ferromagnetic, एक एक एग्जाम्पल के साथ, ठीक है, और उसका जो आपका प्रॉपर्टी है वो देख लेंगे, ठीक है। क्या, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक एंड फेरोमैग्नेटिक, उसका प्रॉपर्टी देख लेंगे। क्या, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, उसका प्रॉपर्टी देख लेंगे एंड साथ ही में एग्जाम्पल देख लेंगे, ठीक है, साथ ही में एग्जाम्पल देख लेंगे। क्लियर हुआ बात, क्लियर हुआ बात। तो ये सब आपका लॉन्ग क्वेश्चन में जा रहा है, ठीक है। लॉजिक गेट में आपका वो भी पूछ सकता है, लॉजिक गेट फाइव मार्क्स में, और एंड not, और एंड not, तीनों का ट्रुथ टेबल बुलियन एक्सप्रेशन देख लेंगे, तीनों का ट्रुथ टेबल बुलियन एक्सप्रेशन देख लेंगे, क्या, और एंड not, ठीक है, और एंड not, ठीक है, ये देख लेंगे, ठीक है।
और आपका यहां से और कुछ क्वेश्चन है दो, देखिएगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इसको देख लेंगे। विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उसका जो नियम है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या कहता है, ठीक है, उसको देख लेंगे। मतलब विद्युत चुंबकीय प्रेरण मतलब आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ये देख लेंगे, ठीक है। और आपका वहां पे देख लीजिएगा आरएमएस करंट मतलब वर्ग माध्य मूल धारा और, और शिखर मान, विद्युत धारा का वर्ग वर्ग माध्य मूल मान और शिखर मान में संबंध, ठीक है, वर्ग माध्य मूल धारा और शिखर मान में संबंध, ठीक है। क्या इंग्लिश में बोल देते हैं, RMS value and peak value of current में रिलेशन स्टैब्लिश करें। Establish the relation between RMS value of current and peak value of current, ठीक है, हो गया। उसके बाद एलसीआर परिपथ देख लेंगे। एलसीआर परिपथ क्या, एलसीआर परिपथ, ठीक है, एलसीआर परिपथ देख लेंगे, एलसीआर परिपथ देख लेंगे पूरा। इसमें अनुनाद क्या है, ठीक है, अनुनाद कब होता है, एक्सएल एक्ससी बराबर हो जाता है, याद है ना। तो एलसीआर परिपथ क्या है, अनुनाद क्या है, देख लीजिएगा, विद्युत अनुनाद पढ़ाए थे। इंग्लिश में एलसीआर सर्किट क्या है और इलेक्ट्रिक रेजोनेंस ये सब क्या है देख लेंगे। और ऑप्टिक्स में एक और क्या है देखिएगा, गोलीय सतह से अपवर्तन के लिए सूत्र प्राप्त करें। गोलीय सतह से अपवर्तन के लिए सूत्र प्राप्त करें। गोलीय सतह से अपवर्तन के लिए सूत्र प्राप्त करें, mu two by V minus mu one by U बराबर mu two minus mu one by R, याद है ना ये वाला, ठीक है। गोलीय सतह से अपवर्तन के लिए सूत्र प्राप्त करें, ये इंपॉर्टेंट जा रहा है, ठीक है। क्या इंग्लिश में Obtain an expression of, obtain an expression for refraction through spherical surface. Obtain an expression for refraction through spherical surface. क्या था? Mu two by V minus mu one by U, अब बराबर mu two minus mu one by R, ठीक है ये। और प्रिज्म फॉर्मूला, प्रिज्म का फॉर्मूला क्या है वो देख लेंगे। प्रिज्म का फॉर्मूला क्या है वो देख लेंगे। प्रिज्म का फॉर्मूला जो हम निकाले थे, म्यू बराबर sine A plus del M by two और बट्टा में साइन ए बाई टू, ये प्रूफ करने के लिए दे सकता है, प्रूफ करने के लिए दे सकता है। प्रिज्म फॉर्मूला देख लेंगे, mu sine A plus del M by two अब बट्टा में साइन ए बाई टू, ठीक है। तो लॉन्ग के लिए इतना ही पढ़ के जाइए, लॉन्ग के लिए इतना ही पढ़ के जाइए, ठीक है। सब इसी में से आ रहा है, सब इसी में से, जितना बोले हैं लॉन्ग इसी में से आएगा, ठीक है। डरिए नहीं, आराम से जाइए, फुल कॉन्फिडेंशियल होके, फुल कॉन्फिडेंशियल होके, डरिए नहीं। सत्रह दिन इतना पढ़िए कि बिहार बोर्ड में टॉप कर जाएंगे, ये मकसद होना चाहिए बिहार बोर्ड में टॉप करने का। नंबर सब कोई लाता है, लेकिन बहुत कम ऐसा लड़का है जिसका सोच है टॉप करने का, ठीक है। हम नंबर के लिए पढ़ते नहीं हैं, हम नंबर के लिए नहीं पढ़ते हैं, हमको बिहार में टॉप करना है, सिंपल। बिहार में टॉप करना है, नहीं टॉप करेंगे खाएंगे नहीं पिएंगे नहीं, टॉप करना है। आज से बैठ जाइए, एकदम बेड पे बैठिए और पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। इन्हीं क्वेश्चन को देखिए और आपका टोटल बिहार बोर्ड में लॉन्ग इसी से आ रहा है, ठीक है। चलिए बाकी इन्हीं शब्दों के साथ दम लगा के पढ़िए, टॉप करिए, हमको तो मिठाई खिलाइबे कीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you students.